पाकिस्तान समर्थित आतंक वादियो ए आपड़ा बहदूर सैनीको नागरीको औने कामदारोने निशान बनावी रहाची त्यारे जम्मु काश्मिर ना अकनूर मा सेना ना काफला पर आतंकियो द्वारा हुमलो करवा मा आवे होतु। पाइरिंग बाद आतंकियो जंगल तरफ भागे किया आता सेनाय विश्तार ने घहरी लिदो आने सर्च ओपरेशन हाथ दरियो तु। लगभग पांच कललाग ना एनकाउंटर बाद त्रणे आतंकियो ने ठार करवा मा आवे हाता। गुसानकोरी नो प्रयास करे होतु। जैने सुरक्ष दड़ोए निश्वर बनावे हो छे। बना था। अभी भी पाक उस वाड़न का इलाका है इसलिए मां से गुस्पैट होती है। और स्थानी लोग भी कहीं न कहीं इसमें शामिल होंगे। तब ही रास्ता उनको मालूम पड़ता है। तो सैना ने घहरा है। देखिए अभी खबर आएगी कि उनको मार गिराया गय है। लेकिन सैना तो स्तर्क है ही लेकिन आम लोगों को भी संदिग जो लोग नजर आते हैं उनके बारे में सूचित करना चाहिए ताकि इस प्रकार के हाथ से ना हो। तो बिजी तरफ गांदर बल बाद अवे काश्मी ना अखनूर मा आतंक्योए सैना ना वाहन पर हुमलो करे होतो। सैना नी एम्मिलेंस पर चार आतंगवादियोई गोडिबार करे होतो। जो किया हुमला मा कोईने इजा थाई होवाना समाचार न थी। परन्तु वाहन ने घणू नुक्षान थाई हुछे। आतंकी हुमलो समवारे सवारे थाई होतो। फायरिंग थताज जोगवान मा श्यूसन मंदिर पासे ना बटाल विस्तार मा घबराट फेलाई गहोतो। उलेकनीय छे के गुरुवारे पन आतंकी हुए सेना ना एक वाहन पर गोडी बार करियो हतो। आहुमलो 24 अक्टुबरी गुलमर्ग थी 6 किलमेटर दूर बोटा बातरी विस्तार मा थायो हतो। आहुमला मा एक पोटर सहित बे जवानों शहित थया हता। जे बात विस्तार मा सर्च ओपरेशन हाथ दर्वामा आवि हतो। सैना ने पोलिसे ड्रोन अने हेलिकप्टर वडे विस्ताने दरे खुणे-खुणे शोद खोड करी हती। परन्तु आतंकवादियोंनों कोई पतो मड़े उना हतो। आप एला गांदर बल्मा आतंकवादियों सामने लोको पर हुमलो कर्यो हतो। अचानक थायला गोडिबार मा डॉक्टर सहित साथ लोको ना मौत थया हता। अनि लगबग 10 लोको घंबी रिते घायल थया हता।